Last 3 month study plan for June 2024 exams। तो रिसेंटली मैंने ये वाला वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि लास्ट 3 मंथ्स में आप CS exam का प्रिपरेशन कंप्लीट करके जून 2024 में अपीयर कर सकते हो कि नहीं, या फिर 3 मंथ्स इनफ है कि नहीं। तो वो वीडियो देखने के बाद आपको ये क्वेश्चन का आंसर तो मिल गया था, बट उसके बाद आप सभी का रिक्वेस्ट था कि मुझे और एक वीडियो अपलोड करना चाहिए जिसमें मैं स्टडी प्लान शेयर करूँ जून 2024 एग्जाम्स के लिए। तो आज ये वीडियो में वही स्टडी प्लान मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और जब से ये वीडियो अपलोड हो रहा है तभी से आपके पास एग्जैक्टली 3 मंथ्स है, मार्च का पूरा महीना, अप्रैल और मई, और यही 3 मंथ्स डिसाइड करेंगे कि आपका एग्जाम जून 2024 में क्लियर होगा कि नहीं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके पास एक स्टडी प्लान है जिससे आपको पता चले कि क्या करना है आपको over the period of next 3 months, और आप इंश्योर कर सको कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए जून 2024 में। कोई भी गोल अचीव करने के लिए प्लानिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपके पास प्लान है तो आपके पास डायरेक्शन होगा कि नेक्स्ट क्या करना है। सिमिलरली अगर जैसे आपको कोई भी डेस्टिनेशन के लिए पहुंचना है, जैसे हमारे केस में डेस्टिनेशन है जून 2024 CS exam, तो अगर आपको वहाँ तक पहुंचना है, एग्जाम क्लियर करना है, तो आपके पास एक डायरेक्शन होना चाहिए। वो डायरेक्शन आपको तब मिलता है जब आपके पास एक प्रॉपर स्टडी प्लान है, क्योंकि स्टडी प्लान होगा तो आपको पता चलेगा कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, कौन सी चीज़ों के बारे में आपके पास क्लैरिटी होना चाहिए फ्रॉम डे वन। तो आज जो स्टडी प्लान और 3 स्ट्रेटजी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो आपको फॉलो करना है फॉर the next 3 months, और ये सभी के लिए, एग्जीक्यूटिव वालों के लिए भी, प्रोफेशनल वालों के लिए भी, ओल्ड सिलेबस, न्यू सिलेबस, हर टाइप ऑफ स्टूडेंट ये वीडियो को देख सकता है। अब जो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि आपके पास अभी क्लैरिटी होना चाहिए कि आप एक ग्रुप के लिए अपीयर कर रहे हो या फिर दोनों ग्रुप के लिए अपीयर कर रहे हो। आपके पास आज से 3 मंथ्स ही है, तो आप अभी ये सिचुएशन में नहीं रह सकते कि आपको पता ही नहीं है, अभी तक क्लैरिटी नहीं है कि दोनों ग्रुप देना है, एक ग्रुप देना है। अगर आपके पास क्लैरिटी नहीं होगा तो आप क्या करोगे, एक सब्जेक्ट पढ़ोगे ग्रुप 1 का, दूसरा सब्जेक्ट पढ़ोगे ग्रुप 2 का, वैसे करके आपका कोई भी एक ग्रुप कंप्लीट नहीं होगा। और at the end of the day जब आपका एग्जाम आ जाएगा तब आपको पता चलेगा कोई भी एक ग्रुप का 100% सिलेबस कवर नहीं हुआ है, तो आपका ग्रुप 1 भी नहीं होगा, 2 भी नहीं होगा, और एग्जाम्स आपका ऐसे ही निकल जाएगा। अनफॉर्चुनेटली आज के डेट में भी स्टूडेंट्स का मेरे को मैसेज आ रहा है कि उनको अभी तक कंफ्यूजन है कि एक ग्रुप देना चाहिए या दोनों ग्रुप देना चाहिए। मैंने अपने वीडियो में, ये वाले वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया आपको कितने ग्रुप के लिए अपीयर करना चाहिए, एक ग्रुप के लिए या सारे ग्रुप के लिए। तो आप ये वाला वीडियो देख लो, वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बट कंक्लूजन यही है कि क्लैरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, अगर आपके पास डायरेक्शन नहीं है, अब आप दोनों डेस्टिनेशन, मतलब दो डेस्टिनेशन पे आप एक साथ में नहीं ट्रैवल कर सकते, राइट। आपको आपका जो जर्नी है वो कोई भी एक डेस्टिनेशन के लिए फिक्स करना होगा। अगर आपको डेस्टिनेशन ही नहीं पता कि दोनों ग्रुप है या वन ग्रुप है, तो आप फिर आपका जो सफ़र है वो बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाएगा, डिफिकल्ट हो जाएगा, और हो सकता है कि आप डेस्टिनेशन पे ना पहुंचो, मतलब हो सकता है कि आपका एग्जाम क्लियर ना हो। इसीलिए ये एकदम परफेक्ट टाइम है, आप डिसाइड कर लो। एक बार आप डिसाइड करते हो तो फिर पीछे मुड़ के मत देखना, वापस रीथिंक मत करना कि दोनों ग्रुप देना है, एक ग्रुप देना है। फाइनल कॉल एक बार ले लो, वीडियो देख लो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो, बट आपको आज ही एक फाइनल डिसीजन लेना है और उसके हिसाब से पढ़ाई करनी है।
सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है रिवीजन। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम को खाली 3 महीना है, आप प्रिपरेशन कर रहे हो लास्ट 2 3 4 5 6 महीने से, मतलब आप काफ़ी टाइम से प्रिपरेशन कर रहे हो। और जैसे आपको ऑलरेडी अब तक पता चल चुका होगा कि CS exam का जो सिलेबस होता है वो काफ़ी ज़्यादा वास्ट होता है, तो हो सकता है कि आपने कुछ नवंबर दिसंबर में कुछ पढ़ा होगा जो अभी आपको याद ना आए। इसीलिए रिवीजन से क्या होता है कि आपको कॉन्फिडेंस आएगा। बच्चे हमेशा बोलते हैं कि कॉन्फिडेंस नहीं आता, मतलब हम पढ़ लेते हैं सब कुछ बट लिखने का कॉन्फिडेंस नहीं आता, और जब पेपर सामने आता है तो हमको आंसर याद नहीं आता। इसका रीज़न क्या है कि आपने एडिक्वेट रिवीजन ही नहीं किया। तो रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है आपको रिवीजन का टाइम बढ़ाना है। अब यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे I know जिनका अभी तक लेक्चर चल रहा है, तो आप क्या करो कि पूरा टाइम लेक्चर्स मत देखो, आप आपका जो टाइम है उसको 2 पार्ट में डिवाइड कर लो। सपोज आप 12 घंटे पढ़ रहे हो तो 6 घंटे आप रिवीजन करो और बाकी 6 घंटे आपका जो फ्रेश स्टडी है, मतलब जो आपके लेक्चर्स बाकी है वो करो। बट इक्वल इंपॉर्टेंस आपको देना है रिवीजन को। जब तक आपका रिवीजन नहीं होगा तब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा एग्जाम लिखने का। और रिवीजन से आपको बेनिफिट ये होता है कि चीज़ ज़्यादा अच्छे से याद होगी। जैसे ही आप क्वेश्चन पेपर में वो क्वेश्चन देखोगे आप इजीली आंसर शीट में वो आंसर लिख पाओगे, क्योंकि इसमें ये 2-4 सब्जेक्ट नहीं है कोई दूसरे एग्जाम की तरह। यहाँ पे आपके 7 सब्जेक्ट है, एग्जीक्यूटिव न्यू सिलेबस के, ओल्ड सिलेबस के 8 सब्जेक्ट्स है, प्रोफेशनल के 9 सब्जेक्ट्स है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जितना भी आप पढ़ रहे हो मतलब उसका आपको एडिक्वेट रिवीजन करना है, क्योंकि सब्जेक्ट्स इतने सारे हैं, अगर आप रिवीजन नहीं करते हो तो हो सकता है कि जो आपने पहले पढ़ा था वो आपको याद ही ना आए एंड में। अब जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि अभी आपके पास एक फिक्स study routine होना चाहिए। पास्ट में आपका जो भी हुआ वो भूल जाओ, आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाए, टाइम वेस्ट हो गया, उसको अब हटा दो। पास्ट में जो हुआ उसको हम अब चेंज नहीं कर सकते, बट आपको इंश्योर करना है कि नेक्स्ट 3 मंथ्स के लिए अभी आपके पास एक प्रॉपर study routine है, स्टडी टाइम टेबल है जो आप डेली बेसिस पे फॉलो कर रहे हो। क्योंकि अगर आपका study routine होता है तो आपको पता है कितने बजे उठना है, कितने घंटे पढ़ना है, कब ब्रेक लेना है, कितने स्लॉट्स में आपका जो टाइमिंग्स है उसको डिवाइड करना है। अगर study routine होगा तो आप ज़्यादा प्रोडक्टिवली, ज़्यादा इफेक्टिवली पढ़ाई कर पाओगे और इंश्योर कर पाओगे कि जो 90 डेज अप्रॉक्सीमेटली बचा है उसको आप बेस्ट वे में यूज़ करो। कुछ टाइम पहले मैंने study routine वाला वीडियो भी अपलोड किया था, ये वाला, जिसमें मैंने 10 घंटे का study routine बताया था। बट अब एग्जाम और नज़दीक आ चुके हैं तो अब 10 घंटे से काम नहीं होगा, आपको थोड़ा ज़्यादा पुश करना पड़ेगा खुद को, क्योंकि 3 मंथ्स ही एग्जाम को। तो अगर आप चाहते हो कि study routine वाला वीडियो भी मैं बनाऊँ, जैसे स्टडी प्लान का वीडियो आपके डिमांड पे ही मैं बना रहा हूँ, तो अगर आप चाहते हो कि study routine वाला वीडियो भी मैं बनाऊँ for next 3 months, last 3 months basically, तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। अगर आप में से बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट होगा तो मैं उसके ऊपर एक अलग वीडियो बना दूंगा। तो ये 3 चीज़ें जिसके ऊपर आपको ध्यान देना है। सबसे पहले आपको क्लैरिटी होना चाहिए कि आप कितना ग्रुप दे रहे हो, आज ही आपको डिसीजन लेना है, फाइनल करना है कि कितना ग्रुप आप दे रहे हो। सेकंड, आपको रिवीजन करना है, कंसिस्टेंटली रिवाइज करना है डेली बेसिस पे, एंड के लिए सिर्फ रिवीजन को नहीं छोड़ना, अभी से रिवीजन करना है। और थर्ड, एक प्रॉपर study routine आपको फॉलो करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको 3 मंथ्स के लिए ध्यान रखनी है। I hope ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखोगे। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और thank you very much for watching.